हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Khandani Bagicha में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, प्रकृति के खजाने से आज मैं पुनः लेकर आ गया हूँ आपके लिए एक दिव्य और एक सिद्ध जड़ी बूटी जिसका नाम है Ratanjot. दोस्तों, यह जड़ी बूटी विलुप्त सी होती जा रही है, लेकिन है बहुत कारगर। आप इसका उपयोग करेंगे तो आप भी जानेंगे कि इसके क्या फ़ायदे हैं और किस तरह हमें इसका उपयोग करना है। दोस्तों, यह दुर्लभ जड़ी बूटी जो है बहुत ही फ़ायदेमंद है। आयुर्वेद में इसका खूब बखान किया गया है। तो आइए दोस्तों, हम आपको बताएं इसके बारे में विस्तार से। इसके पहले एक आग्रह करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, आप जैसा कि देख पा रहे हैं, ये नीले फूलों वाला जो है Ratanjot, जो कि बहुत ही मतलब, अ, अ, जो है औषधीय गुणों से भरपूर पौधा है। Ratanjot एक आयुर्वेदिक औषधीय जड़ी बूटी है जिसका उपयोग स्वास्थ्य के कई तरह के रोग के उपचार में किया जाता है। आयुर्वेदिक जड़ी बूटी में से एक Ratanjot जड़ी बूटी है। Ratanjot के फायदे के बारे में शायद बहुत लोगों को पता नहीं है। आपको बता दें कि Ratanjot के फायदे बालों को स्वस्थ रखने में, त्वचा को स्वस्थ रखने में, अनिद्रा दूर करने में, आंखों की रोशनी बढ़ाने में, त्वचा का रूखा, रूखापन दूर करने में, बुखार को कम करने में, रक्तचाप को नियंत्रित करने में, दांत खात खुजली दूर करने आदि में जो है फायदेमंद है। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताते हैं Ratanjot के पोषक तत्व, फायदे, उपयोग। तो बताना चाहेंगे दोस्तों, सबसे पहले रतन, Ratanjot के पोषक तत्व। Ratanjot में अच्छी मात्रा में पोषक तत्व के साथ औषधीय गुण मौजूद होता है। इसके अलावा यौगिक ethane, dichloro H एंजोट्रियाजोल, नाइट्रोक्लोराइथाइल और मिथेनो सल्फोनेट और फोर डाइजो आदि है। इसकी जड़ का उपयोग आयुर्वेदिक औषधि बनाने में किया जाता है। Ratanjot एक बेहतरीन जड़ी बूटी है दोस्तों, जो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है। तो आइए जानते हैं कि हम किन-किन बीमारियों में Ratanjot का कैसे प्रयोग करें। सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि सिर दर्द को दूर करने में, सिर दर्द की समस्या किसी को भी हो सकती है। सिर दर्द की समस्या को दूर करने के लिए Ratanjot लाभदायक होता है। Ratanjot में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होता है जो सिर दर्द को कम करता है, रक्त परिसंचरण में सुधार करता है। या सिर दर्द में दर्द का अनुभव हो रहा है तो Ratanjot की जड़ का उपयोग करें। इसके अलावा माइग्रेन की समस्या को भी यह दूर करता है। अच्छी नींद के लिए बहुत से लोग को नींद न आने की समस्या होती है, जिसके कारण अन्य बीमारियों का सामना करना पड़ता है। Ratanjot के तेल में औषधीय गुण अच्छी मात्रा में होता है जो अनिद्रा की समस्या को दूर कर अच्छी नींद लाने में सहायक होता है। हालांकि रोजाना नियमित रूप से Ratanjot के तेल से सिर की मालिश करना चाहिए। इसके अलावा तनाव को कम करने में सहायक होता है, इसलिए Ratanjot का तेल रोजाना उपयोग करें।
बुखार को ठीक करने में, अर्थात रतनजोत की जड़ में औषधीय गुण होता है जो शरीर के उच्च तापमान को नियंत्रित करने में मदद करता है। आयुर्वेदिक उपचार में बुखार को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। रतनजोत बुखार को ठीक करने के साथ कमजोरी को कम करता है। पसीने के माध्यम से बैक्टीरिया शरीर से बाहर निकाल निकाल देता है। दिल को स्वस्थ रखने में, दिल को स्वस्थ रखने के लिए रतनजोत की जड़ उपयोगी होती है। रतनजोत में औषधीय गुण होता है जो विषाक्त पदार्थ को दूर करने में मदद करता है। इस पौधे को दोस्तों आप अच्छी तरीके से जो है पहचान लीजिए। तो क्या करना है हमें जो है, इसके लिए पानी में रतनजोत की जड़ को भिगोकर उपयोग कर सकते हैं। शरीर से गंदगी दूर होने पर हृदय ठीक तरीके से अपना कार्य करने लगता है। वजन कम करने में, वजन कम करने के लिए रतनजोत का उपयोग फायदेमंद होता है। रतनजोत के चूर्ण का उपयोग वजन कम करने के लिए किया जाता है। रासायनिक उत्पादकों की जगह रतनजोत का उपयोग फायदेमंद होता है। इसके चूर्ण का उपयोग नुकसान नहीं करता है। दोस्तों, रतनजोत का उपयोग निम्न तरीके से किया जाता है। रतनजोत का उपयोग बैरिकाज नसों, अकर्मण अल्सर, बिस्तर घावों और खुजली चकत्ते के उपचार में बाहरी रूप से किया जाता है। रतनजोत का उपयोग आंतरिक रूप से खांसी और ब्रोंकियल कैटरर के इलाज के लिए किया जाता है। रतनजोत का उपयोग त्वचा के घाव और दस्त के उपचार में किया जाता है। रतनजोत का उपयोग परंपरागत रूप से त्वचा के घावों और रोगों के उपचार के लिए किया जाता है। रतनजोत का उपयोग मौखिक रूप से अल्काना जड़, दस्त और गैस्ट्रिक अल्सर के लिए किया जाता है। अल्कानेट से बनी हर्बल चाय को बड़े पैमाने पर आधुनिक लोक चिकित्सा में एक उपाय के रूप में उपयोग किया जाता है, जिसमें मेलेंचोली जैसी समस्याओं का इलाज किया जाता है। रतनजोत का उपयोग लगातार खांसी आने जैसे लक्षणों को कम करने के लिए भी चाय के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। चाय का उपयोग पसीने को बढ़ावा देने और लंबे समय तक बुखार को तोड़ने के लिए भी किया जाता है। अल्कनेट चाय का उपयोग चिड़चिड़ी त्वचा को नरम और शांत करने के लिए किया जाता है। हालाँकि यह एक शक्तिशाली मूत्रवर्धक के साथ साथ एक कसैले और रक्त शोधक के रूप में भी उपयोग किया जाता है। रतनजोत का उपयोग सभी प्रकार के कटौती, चोट और फेलबिटिस के उपचार के लिए एक सामयिक उपचार के रूप में किया जाता है। दोस्तों, जहाँ पर ये जितनी भी जो है आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं, जहाँ पर जो है उनके बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो कहीं ना कहीं उसके अतिरिक्त सेवन से थोड़े बहुत नुकसान भी हैं। तो मैं आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में भी बताऊंगा। साइड इफ़ेक्ट्स आप अल्कानेट, दूसरों दोस्तों इसे जो है अल्कानेट कहते हैं इंग्लिश में, रतनजोत को इंग्लिश में कहते हैं अल्कानेट। रतनजोत के फ़ायदे तो कई हैं, लेकिन दुर्लभ स्थिति में नुकसान हो सकता है। रतनजोत की जड़ की डाई का उपयोग नहीं करना चाहिए। स्तनपान व गर्भावस्था वाली महिलाओं को रतनजोत का उपयोग नहीं करना चाहिए। जिन लोगों को रतनजोत से एलर्जी की समस्या होती है उनको सेवन नहीं करना चाहिए। रतनजोत के फल या पत्ती को सीधे तौर पर उपयोग में नहीं लाना चाहिए। लीवर रोग से ग्रस्त लोगों को रतनजोत का उपयोग नहीं करना चाहिए। रतनजोत की जड़ का उपयोग उच्च रक्तचाप वाले को कम मात्रा में नहीं, कम मात्रा में करनी चाहिए। अर्थात दोस्तों, इसका उपयोग आप कीजिए, लेकिन किसी न किसी जो है डॉक्टर से सलाह, किसी न किसी चिकित्सक से सलाह आप ज़रूर लीजिएगा। चिकित्सक की सलाह के उपरांत ही जो है आप इसका उपयोग कीजिए। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।